हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र बोर्ड परीक्षा 2024 देने वाले हैं, चाहे वह क्लास 10 के छात्र हो चाहे क्लास 12 के छात्र हो, बोर्ड परीक्षा देने से पहले आपको जितने भी पॉइंट बताने वाले हैं वो उन पॉइंटों का ज्ञान होना ज़रूरी है। ठीक है, आपको बताएंगे कि बोर्ड परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर आपको प्रत्येक सब्जेक्ट में चाहिए। ठीक है, आपको पहले से नॉलेज होना चाहिए। साथ में आपको बताएंगे कि क्या एक पेपर में यदि कोई छात्र फेल होता है तो वह छात्र फेल माना जाता है, इसके बारे में आपको बताएंगे, जिससे कई छात्र होते हैं कि उनके मन में डाउट चलता रहता है और इसी में दुविधा में फंसे होते हैं कि हमको कितना नंबर बोर्ड के एग्ज़ाम में लाना है जिससे हम अच्छे नंबरों से पास हो सकें। ठीक है, इन्हीं पॉइंटों के बारे में आप सभी को सिखाने वाले हैं और बताने वाले हैं। अब देखिए, क्लास 10 के जितने भी छात्र होंगे और क्लास 12 के जितने भी छात्र होंगे उनका अलग-अलग विषय लिख दिया गया है। यहाँ पे आपको बताएंगे कि आपको किस विषय में फेल होने के बाद भी आप फेल नहीं माने जाते हैं और किस विषय में यदि आप फेल हो जाते हैं तो पूरे साल भर का मेहनत आपका बेकार चला जाता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्लास 10 के छात्र हैं, क्लास 10 के जितने भी छात्र हैं वो विषय जो पढ़ते हैं, हिंदी पढ़ते हैं, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, ये आपके कला, संस्कृति और कृषि, इन तीनों में से कोई एक सब्जेक्ट छात्र पढ़ते हैं। अब देखिए, कोई भी छात्र यदि बोर्ड के एग्ज़ाम में चाहे अंग्रेजी का पेपर हो, चाहे गणित का हो, चाहे विज्ञान, चाहे सामाजिक विज्ञान, चाहे ये नीचे का विषय है, इन विषयों में से किसी एक विषय में यदि वो फेल हो जाता है, ठीक है, इन विषय में यदि वो फेल हो जाता है तो क्या करता है कि बैक पेपर उसका साल भर में दे सकता है। ठीक है, यानी कि वो फेल पूरे विषय में फेल नहीं माना जाता है। लेकिन आप यदि हिंदी के पेपर में किसी कारणवश से फेल हो जाते हैं, ठीक है, हिंदी के पेपर में यदि फेल हो गए और आप सभी विषय में अच्छे नंबर से प्राप्त हैं, जैसे यहाँ पे मान लीजिए अंग्रेजी में आप पा गए 80 नंबर, गणित में पा गए पंचानवे नंबर, विज्ञान में पा गए 80, सामाजिक विज्ञान में पा गए 70 और कला में पा गए आपका 88 नंबर, ठीक है, सभी विषय में पा गए, लेकिन आप हिंदी में पा गए 20 नंबर, यानी हिंदी में फेल हो गए, तो इसका मतलब आप कितना भी अच्छा नंबर पाए होंगे आपको क्लास 10 में फेल माना जाएगा। क्या माना जाएगा आपको? क्लास 10 में फेल माना जाएगा। ठीक है, तो आपको ये ध्यान देना है कि आप दूसरे सब्जेक्ट में किसी में आप फेल होते हैं तो उसका बैक पेपर दे सकते हैं, लेकिन हिंदी में यदि आप फेल हो गए तो पूरे वर्ष का मेहनत आपका बेकार चला जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार आपके क्लास 12 के जितने भी छात्र हैं, आपको ध्यान देना है कि जितने भी आपके जैसे अंग्रेजी, गणित, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान हो गया, यदि इन किसी एक विषय में फेल होते हैं तो आप पास माने जाएंगे। ठीक है, किसी एक विषय में फेल हैं तो आप पास माने जाएंगे, आप बैक पेपर दे के उस सब्जेक्ट को पास कर सकते हैं। लेकिन आप हिंदी में फेल हो गए, ठीक है, यदि आप हिंदी में फेल हैं तो पूरे विषय में आप फेल माने जाएंगे। ठीक है, अब चलिए आपको बताते हैं कि आपको पास होने के लिए प्रत्येक सब्जेक्ट में कितना नंबर चाहिए।
क्लास दस के जितने भी छात्र हैं, पास होने के लिए आपको ध्यान दीजिएगा, जो सब्जेक्टिव होता है, जैसे हिंदी का आप पेपर देने गए, सत्तर नंबर पूर्णांक रहेगा तो सत्तर नंबर में आपका तेईस नंबर आना ज़रूरी है, ठीक है। और जो तीस नंबर रहता है तो आप सभी को पता है कि प्रैक्टिकल होता है स्कूल में, तो आपको तीस में आपको अट्ठाईस नंबर, इस तरह अट्ठाईस तीस में तीस वो स्कूल के द्वारा आपको मिल जाता है। लेकिन जो लिखित परीक्षा सत्तर नंबर का होता है, सत्तर में आपका तेईस नंबर आना ज़रूरी है। यदि तेईस से कम बाईस नंबर भी आएगा तो आप फेल माने जाएंगे। तो आपका तेईस नंबर यदि आता है तो आप पास माने जाते हैं। इसी प्रकार अंग्रेजी का जो सत्तर नंबर का पेपर, उसमें तेईस नंबर आना चाहिए। गणित में सत्तर में कितना आना चाहिए, तेईस आना चाहिए। यहाँ पे विज्ञान में तेईस नंबर, सामाजिक विज्ञान में तेईस नंबर आना चाहिए सत्तर में, और यहाँ से सत्तर में तेईस। तो इसका मतलब हुआ हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, कला और ये जितने भी सब्जेक्ट हुए हैं, क्लास क्लास दस के जितने भी छात्र हैं उनको सत्तर नंबर में पास होने के लिए तेईस नंबर आना अनिवार्य है। इससे अधिक नंबर आ, आए तो बहुत बढ़िया है, लेकिन इससे कम नहीं आना चाहिए। यदि कम आएगा तो आप फेल माने जाएंगे। क्लास बारह के जितने भी छात्र हैं, क्लास बारह के छात्र जैसे हिंदी का पेपर उन लोगों का सौ नंबर का होता है। जब सौ नंबर का होगा तो सौ में उनका तैंतीस नंबर आना अनिवार्य है। यदि तैंतीस से कम यदि बत्तीस नंबर भी आ जाता है तो वो छात्र फेल माने जाएंगे, ठीक है। इसी तरह अंग्रेजी का सौ नंबर का पेपर है तो सौ में तैंतीस नंबर आना चाहिए। गणित में सौ में कितना आना चाहिए, तैंतीस आना चाहिए। भौतिक में सत्तर में तैंतीस आना, सॉरी, यदि सत्तर नंबर का पेपर है तो सत्तर में तेईस नंबर आना चाहिए। सौ नंबर का पेपर है तो उसमें तैंतीस नंबर आना अनिवार्य है। रसायन विज्ञान का देखिए आप लोगों का जो बारह में छात्र पढ़ते हैं उनका सत्तर नंबर का पेपर होता है, सत्तर में तेईस नंबर आना अनिवार्य है, ठीक है। तो यहाँ पास होने के लिए इतने इतने नंबर आपको प्रत्येक सब्जेक्ट में चाहिए। इन पॉइंटों का आप जरूर ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे मेन बता देते हैं नोट में कि जो आपका पूर्णांक होता है, पूर्णांक यदि सत्तर नंबर पेपर पे लिखा है तो उस सत्तर में आपको तेईस नंबर आना जरूरी है। यदि सौ नंबर पेपर पे लिखा है तो पेपर में तैंतीस नंबर आना आपका ज़रूरी है, तभी आप पास माने जाएंगे। यदि इससे कम एक नंबर भी कम होता है तो आप फेल माने जाते हैं, ठीक है। तो बोर्ड की परीक्षा देने से पहले जो आपको ज़रूरी बातें थी आपको बता दिए हैं, उसको ध्यान में रखते हुए पेपर हल कीजिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये जो मुख्य पॉइंट था आप सभी को बताए हैं, जिसका जिसके बारे में आप सभी को नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।